मेरा जरा दुख मिटाना है, सेट ने बोला किस बात का दुख, उसने सारी बात बताई, सेट ने मत्था कुट्टा, बोले मैं और सुखी, इंकम टेक्स का टेंशन दिन रात रहता, अभी चितंबर की बात सुनके तो और मेरी नीद अराम हो रही है, और सतपाल जी महराज भी ऐसे ही बोलते हैं, वाइट मनी करा लो, मेरी नीद अराम हो गई, जैराम जी कही है, और तु मेरे को सुखी मानता है, रॉंग नंबर है, दूसरी बात है, छोड़े, मुपत का मिल गया उड़ाते हैं, और मेरे को नीद नी आती है, और मुनीम चैन से सोते हैं, बिगड़े क तो हमारा बिगड़े का उनके बाप का क्या जाए, लड़ू खाने तो नोकर नोकरा नीखाते हैं, और मेरे को डाइबिटिस है यार, और मेरे को सुखी मानते हो, और भॉले फिर दूसरा कोई, दूसरे तीसरे जो भी सेट थे, उनके पास, बोले जरा सा डी-म ओर्डर करता है तो हमारे नाक में दमा आ जाता है, जरा सा, एस्पी जरा नाराज हो जाता है, तो हम सेटों को परिशानी हो जाती, उसने का ठीक हम समझ गये, एस्पी, आईजी, डी-आईजी, ये ही सुखी हैं, उनके जूते उठाला है, उठाले के, सभने अपना अपना दुखडार हो मैं ना कहीं, दो मैं ना कहीं, मर्ग मच्चों के एडमिशन ये, उन्होंने अपने-पने प्राबलेम सुनाए, दुख सुनाए, ऐसे करते-करते पूरा गां, पूरा तैसिल, पूरा इलाका, छान मारा, कोई पूर्ण सुखी दिखाई नहीं, जब तक दे को मैं मानोगे, सं सार को सत्य मानोगे और असली सत्य को पूले रहोगे, पूर्ण सुखी, पूर्ण निश्चिंत, पूर्ण स्वस्त कोई रह ही नहीं सकता, और जीवन की मांग है, पूर्ण स्वस्त, पूर्ण सुखी और पूर्ण सन्मानित जीवन, ये जीवन की मांग है, किसी भी जाती का किसी भी मजहब का, किसी भी धर्मखा व्यक्ति हो स्वस्त जीवन, सुखी जीवन और सन्मानित जीवन चाहता है लेकिन गल्ट ये करता है कि इस नकली के द्वारा जाता है असली में टिक जाओ फिर नकली अपने आप ठीक चलेगा तुम अपने असली सरीर को ठीक चलाते तो परचाई उसी ढंग से चलने को बाद है लेकिन परचाई के अनुरूप तुम चलते हो तो न परचाई सुखी न आप सुखी ऐसे इस सरीर को मैं मान कर बदलने वाले मन को और बदलने वाले बुद्दी की निरने को मैं मेरा मान कर आप चलते हूने तो चलते चलते जुग बिट जाते कभी पूर ने कहा भतक मुवा भेदू बिना पावे कौन उपाए खोजत खोजत युग गए पांकोस घर आए स्वस्त जीवन सुखी जीवन सन्मानित जीवन को खोजते खोजते युग बीत गए लेकिन पढ़ा है यही दिले तस्वीने है यार जबकि गर्दन जुकाली और मुलाकात कर ली वे थे न मुझ से दूर न मैं उन से दूर आता न था नजर तो नजर का कसूर था वो निगाहे नहीं थी वो द्रश्टी नहीं थी नजरें बदली तो निजारें बदले किस्ती ने बदले रुख तो किनारें बदले किवल नजर बदल जाये तो किनारा मुक्ती का आ जाएगा किस्ती थोड़ा रुख बदल दे बस आपके पास जो योग्यता है बहुत है जो कुछ है परियाप्त है मुक्ती के लिए और कुछ पाना नहीं बेर करना नहीं कुछ छोड़ना नहीं आप जाँ है वहीं से अगर केवल थोड़ा सा रुख बदल दे एंकल थोड़ा सा बदलते हैं और दोनों गाड़ियां खड़ी है देरादून स्टेशन पर एक थोड़ा से एंकल बदल जाते तो हावड़ा पहुंच जाते अब दूसरी पहुंच जाते है महाराज बंबई अब मुंबई और हावड़ा में इतना अंत्र हो जाता है दून से चलते अब जैराम जी बोलना पड़ेगा टर्मिनल नमबर तीन पर जहास खड़ा है बुसी दिशा में टर्मिनल नमबर तीन पर थोड़ी देर के बाद दूसरा जहास खड़ा रहता है दोनों उसी रनवे पर उड़ान भड़ते है एक पहुंच जैता है पूर्व और दूसरा पुस्टिम पहुंच जाता है थोड़ा सा इंगल बदलते है ऐसे ही जिनों ने नकली में का इंगल रखा है तो एक तो जनम मरण में और दुखों में व्यादियों में परिशानियों में पहुंच जाते है दूसरे सुक, सुविदा, मा, दूर्या, आनन्द और भोग, मोक्ष को भोगते हुए परव्रम, परमात्मा तक पहुंच जाते है प्रश्टन ये सब तुम्हें लिला करने की क्या जरूरत है तुम्हें कोई बेटा-बेटी चाहिए, या धनमाल चाहिए, या तुम्हें तो ये नकली आहम में तो कुछ चाहिए नहीं और असली को तो तुमने पाया हुआ है पिर ये हमारे पैर दोने की ये सारी इहलिला क्यों करते हो केश़व, हम तुम्हें जानते हैं श्री क्रश्ण ने कहा भागवत का दसमा सकंद, चोर्याशिमा अज्याय, बाहरमा और तेरमा श्लोकाब देख लेना बले श्री क्रश्ण ने कहा कि पचास वरस की निश्कपट भगती से भी रदय का अज्यान नहीं जाता, लेकिन दो घड़ी तुमारे जिसे माहपुर्शों की सेवा से रदय का अज्यान मिट जाता है, इसलिए मुझे चरण धोने दो पचासों वरस की निश्कपट भगती से रदय का अज्यान नहीं मिटता, लेकिन दो श्रण तुमारे जिसे ब्रम विता संतों के कृपा से रदय का अज्यान मिट जाता है, मोलाना जलालुदिन रोमी, बड़े धनाड नवाब आई, यकनि ये सब भोग भोगने के बाद, सब वैभोग के होने के बाद भी अंदर कुछ समझ थी, कठ था के आखिर क्या, शाई महल है, विशाल सरोवर जैसा स्विमीम पुल है, सारी बीबियां और बीबडे और सारे हैं, हुकम के बंदे होकर बैठे हैं सेवा में, लेकिन आखिर कब तक, ये बुद्धि मता है, आखिर कब तक, ये मिल गया आखिर कब तक, ये भोग लिया आखिर कब तक, विवेक जगार उन्होंने असली सचाई खोजने के लिए, अल्ला ताला का अनुभव करने के लिए, दुनिया के पहुचे पहुचे फकीरों के ग्रंथ मंगवाए, कोई अर्वस्तान से आया, कोई तुर्कस्तान से आया, कोई इरान से ग्रंथ आये, कोई कहीं से, कोई कहीं से, हस्त लिखित लिप्या, पढ़ते पढ़ते कुछ बाते, जची कुछ खुदाताला के अनुभव के इशारे मिले, लेकिन अनुभव करने वाला कोई फकीर तो न प्राफना करता रहा हुआ प्राफना रामकृष्ण कहते हैं कि रदे की प्राफना आपके वचन और रदे जब एक होता है तो वह असली मैं के अस्ताक्षर मानों हो जाते हैं और प्रकरती में घटना घटती है क्योंकि समस्टी और आपका असली मैं एक ही है व्यस्टी और नकली मैं एक ही हो जा बाल तुम नहीं बढ़ाते हो समस्टी की सत्ता से बाल बढ़ रहे हैं लेकर मेरे बाल बढ़ गए हैं तुम बढ़ा के दिखा तेरे बाल आदा इंच तु मैं माननू नकली मैं बोलता हम मेरे बाल बढ़ गए रोज सुबह नौ से दस के बीच ये दाड़ी और बाल बढ़ते आइना लेकर बैठे रहो तबी भी पता नहीं चलेगा कि किस वकत के से बढ़ते ताइम तो मैंने बता दिया फिर भी दिखेंगे नहीं और बढ़ रहे जैराम जी बोलना पड़ेगा धाड़ी बाल तुम आ रहे हो कब बढ़ते ये मैं समय बता रहा हूं फिर भी तुम देख नहीं सकते क्योंकि तुम नकली में में बैठे और ये असली में का मुमेंट है फिर से जैराम जी बुलना पड़ेगा आप जो भोजन करते हैं उसके तीन हिस्से हो जाते हैं एक सात्वी किस्सा जिसे मन बुद्धी को पोष्ण मिलता है राजसी हिस्सा मा स्पेशियों को रक्त को पोष्ण मिलता है और तीसरा हिस्सा जोए सोबेरे रोज खाली हो जाता है अभी जो बैठा है मैं पलाना अशाराम महराजू में पलाना बाईू हूँ यह वास्तों में आपने आपने जो खाया उसमें से सार सार कण एकत्री धुए